chunav aayog के जवाब पर कांग्रेस ने कहा, आयोग का स्पष्टीकरण सामान्य है और उठाए गए मुद्दे को संबोधित नहीं करती है। chunav aayog के रवैये पर सवाल उठाते हुए कांग्रेस ने कहा कि ऐसा ही रहा तो कानूनी कार्रवाई करेंगे। समझेंगे पूरी बात, क्या है पूरा मामला और क्यों हो रहा है chunav aayog वीएस कांग्रेस। और इसके बाद बात करेंगे दिल्ली की वायु को लेकर किए गए सर्वे पर, ये सर्वे क्यों चौंका सकते हैं आपको और क्या है इसके आंकड़े। और फिर अंत में बात करेंगे कनाडा द्वारा गृह मंत्री अमित शाह पर लगाए गए आरोपों पर और भारत ने क्या दी प्रतिक्रिया। कांग्रेस ने तर्क दिया है कि हरियाणा चुनाव के दौरान 20 विधानसभा क्षेत्र के कुछ बूथ में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी ईवीएम की कार्यप्रणाली पर उसके शिकायत को खारिज करने वाला भारत के chunav aayog का जवाब विशिष्ट शिकायतों पर विशिष्ट स्पष्टीकरण के बजाय मशीनों की कार्यप्रणाली पर एक सामान्य मानक निर्देश देने के अलावा कुछ नहीं है। मतलब ये है कि कांग्रेस इलेक्शन कमीशन के दिए जवाब से संतुष्ट नहीं है। कांग्रेस ने chunav aayog की कृपालु लहजे पर आपत्ति जताते हुए कहा कि chunav aayog व्यक्तिगत नेताओं और पार्टी पर व्यक्तिगत हमले से भरा हुआ है। अगर आयोग इस तरह का रवैया अपनाता रहा तो वह ऐसी टिप्पणियों को हटाने के लिए कानूनी मदद मांगेगी। कांग्रेस के याचिकाकर्ताओं में के सी वेणुगोपाल, अशोक गहलोत, भूपेंद्र हुड्डा, अजय माकन, अभिषेक मनु, उदय भानु, प्रताप बाजवा, जयराम रमेश और पवन खेड़ा ने शुक्रवार को chunav aayog को दिए संयुक्त जवाब में कहा, अगर मौजूदा chunav aayog का लक्ष्य तटस्थता के आखिरी निशान को भी मिटाना है तो वह इस धारणा को बनाने में उल्लेखनीय काम कर रहा है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया द्वारा कई बूथों पर ईवीएम की बैटरी के उच्च स्तर के बारे में कांग्रेस के विशिष्ट आरोप को खारिज करने पर विपक्षी दल ने कहा कि जैसा कि शुरुआत में ही हमने इस बात को स्पष्ट किया था कि मैं आश्चर्यचकित नहीं हूं कि इलेक्शन कमीशन ने हमारी शिकायतों की जांच की है और खुद को क्लीन चिट दे दी है। मशीनों की बैटरी में उतार चढ़ाव के सवाल का दिया गया जवाब स्पष्ट करने के बजाय भ्रमित करने का प्रयास करता है। किसी भी दर पर इलेक्शन कमीशन का उत्तर मशीनों के काम करने के तरीकों के बारे में एक मानक और सामान्य बुलेट सीट से अधिक कुछ भी नहीं है, ना कि विशिष्ट शिकायतों पर एक विशिष्ट स्पष्टीकरण। जबकि हमारे शिकायतें विशिष्ट थी तो इलेक्शन कमीशन का जवाब भी विशिष्ट होना चाहिए था। कांग्रेस अपने जवाब में इस मोर्चे पर आगे कोई कार्रवाई करने का संकेत नहीं दिया है कि वह आगे भी इलेक्शन कमीशन को लेकर और 26 बूथों पर जो पोलिंग की गई थी उसको लेकर कोई कार्रवाई करेगी। कांग्रेस ने अपने पत्र में कहा कि chunav aayog के जवाब और लहजे और भाव तथा पार्टी के खिलाफ लगाए गए आरोपों ने उसे जवाबी जवाब देने के लिए मजबूर कर दिया। पत्र में chunav aayog द्वारा उठाए गए मुद्दों पर हमारे साथ बातचीत करने में सामान्य से ज़्यादा कुछ भी नहीं है।
क्या है पूरा मामला, भारतीय chunav aayog के कौन सी बयान पर कांग्रेस यह बयान जारी की है? दरअसल भारतीय chunav aayog ने 26 विधानसभा क्षेत्र के रिटर्निंग अधिकारियों के पुनः सत्यापन रिपोर्ट का हवाला देते हुए हरियाणा चुनाव में ईवीएम में बैटरी से जुड़ी छेड़छाड़ को कांग्रेस के आरोपों को खारिज कर दिया था। chunav aayog ने कहा था कि उचित जांच के बाद पाया गया कि चुनाव प्रक्रिया में प्रत्येक चरण त्रुटिहीन था और यह कांग्रेस उम्मीदवारों और एजेंटों की निगरानी में किया गया था। 1600 पेज की रिपोर्ट में chunav aayog ने कांग्रेस को दिए अपने जवाब में कहा कि रिटर्निंग अधिकारियों को किसी भी चुनावी प्रक्रिया में किसी भी तरह का त्रुटि नहीं मिली और कोई भी गड़बड़ी का सबूत नहीं मिल पाया है। मतगणना के दिन 8 अक्टूबर को कांग्रेस ने chunav aayog को ज्ञापन भेजा था, जिसमें आरोप लगाया गया था कि सुबह 9 से 11 बजे के बीच chunav aayog की वेबसाइट पर हरियाणा के नतीजे की अपडेट करने में स्पष्ट देरी हुई थी। chunav aayog ने जांच का हवाला देते हुए पिछले एक वर्ष में कांग्रेस पार्टी द्वारा चुनावी प्रक्रिया के बारे में इसी प्रकार की शंकाएं जताने की कई उदाहरणें दी और पार्टी की आलोचना की थी। पार्टी की आलोचना होने के बाद कांग्रेस ने संयुक्त बयान दी थी। दिल्ली में प्रदूषण को लेकर एक सर्वे किया गया, जिसमें चौंकाने वाले आंकड़े सामने आए हैं। एनडीटीवी के मुताबिक प्राइवेट एजेंसी लोकल सर्कल के सर्वे में दावा किया गया कि दिल्ली एनसीआर में उनहत्तर प्रतिशत परिवार प्रदूषण से प्रभावित है। शुक्रवार को जारी की गई सर्वे रिपोर्ट में इक्कीस हजार लोगों के जवाब शामिल थे। इसमें सामने आया कि दिल्ली एनसीआर में बासठ प्रतिशत परिवारों में कम से कम एक सदस्य की आंखों में जलन है। वहीं छियालीस प्रतिशत परिवारों में किसी न किसी सदस्य को जुकाम या सांस लेने में तकलीफ है। वहीं इकतीस प्रतिशत परिवारों में एक सदस्य को अस्थमा की बीमारी है। अस्थमा एक ऐसी बीमारी है जो लाइलाज है और जिसमें व्यक्ति को सांस लेने में तकलीफ होती है और वह तकलीफों से जूझता रहता है। इस सर्वे की रिपोर्ट से कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर एक नज़र डालिए। इस सर्वे में दावा किया गया कि इकतीस प्रतिशत परिवारों ने कहा कि उनको सिर में दर्द की दिक्कत है। तेईस प्रतिशत परिवारों ने माना कि उनके एक मेंबर को प्रदूषण के कारण फोकस करने में कठिनाई हो रही है और वो किसी भी काम को लेकर स्पष्ट नहीं हो पाते हैं। पंद्रह प्रतिशत परिवारों ने कहा कि उनके परिवार में एक सदस्य को सोने की दिक्कत है। वहीं तीस प्रतिशत परिवारों ने माना कि उनके परिवार में कोई भी दिक्कत नहीं है प्रदूषण के कारण, जबकि तेईस प्रतिशत परिवारों ने कहा कि वह एयर प्यूरिफायर का उपयोग करते हैं और पंद्रह प्रतिशत परिवारों ने कहा कि हम दिल्ली छोड़कर बाहर जाने के बारे में सोच रहे हैं। हालांकि यह रिपोर्ट सही आंकड़े बिठाने में कहां तक सही है, इसका आंकड़ा आप अपने आसपास की स्थिति को देखकर लगा सकते हैं। हालांकि इस रिपोर्ट की विश्वसनीयता पर भरोसा किया जा सकता है। दिल्ली की स्थिति को देखते हुए यह जरूर कहा जा सकता है कि यहाँ स्थिति गंभीर है। स्वास्थ्य संबंधी विभिन्न रिपोर्टों के अनुसार दिल्ली में कुल बीमारियों का अनुपात भी कुछ इसी सर्वे के अनुकूल है, जिसमें अस्थमा, खांसी, आंखों में जलन की स्थिति ऐसे ही बताया गया है। इसी तरह का एक और सर्वेक्षण उन्नीस अक्टूबर को किया गया था, जिसके मुताबिक खांसी से पीड़ित लोगों की संख्या लगातार बढ़ी है, जिसमें यह संख्या बढ़कर 36% से 69% तक चली गई है, जिसमें प्यूरीफायर का इस्तेमाल करने वाले परिवारों में दो हफ्ते के अंदर 5% की वृद्धि हुई थी। पहले यह आंकड़ा 18% थी, अब यह आंकड़ा आगे बढ़कर 23% हो गई है। भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने शनिवार को साप्ताहिक प्रेस ब्रीफिंग के दौरान कनाडा के उप विदेश मंत्री के भारतीय गृह मंत्री अमित शाह पर लगाए गए आरोपों पर बात की है। उन्होंने कहा कि कल हमने कनाडा से जुड़े नए मामले के संबंध में कनाडा उच्चायोग के प्रतिनिधि को समन किया था। एक राजनयिक नोट सौंपा गया जिसमें 29 अक्टूबर 2024 को ओटावा में सार्वजनिक सुरक्षा और राष्ट्रीय सुरक्षा पर अस्थायी समिति की कार्यवाही का संदर्भ दिया गया था। नोट में यह स्पष्ट किया गया कि भारत सरकार ने कनाडा के उप विदेश मंत्री डेविड मॉरिसन द्वारा समिति के सामने भारत के केंद्रीय गृह मंत्री के खिलाफ लगाए गए बेमतलब और निराधार टिप्पणियों पर कड़ी आपत्ति जताई है। यह पहले ही साफ हो चुका है कि कनाडा के अधिकारियों ने जानबूझकर भारत की छवि को खराब करने और दूसरे देशों को प्रभावित करने की एक रणनीति के तहत अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में निराधार आरोप लीक किए गए थे। यह केवल उस दृष्टिकोण की पुष्टि करता है जो भारत सरकार वर्तमान कनाडाई सरकार के राजनीतिक एजेंडे और व्यवहार के बारे में लंबे समय से रखती आ रही है। ऐसे गैर जिम्मेदाराना कदम द्विपक्षीय रिश्तों पर गंभीर असर डालेंगे। मंगलवार को कनाडा में नागरिक सुरक्षा और राष्ट्रीय सुरक्षा कमेटी की सुनवाई चल रही थी। इस सुनवाई में कनाडा के उप विदेश मंत्री डेविड मॉरिसन ने माना था कि उन्होंने अमेरिकी अखबार वॉशिंगटन पोस्ट को भारत के गृह मंत्री अमित शाह का नाम लीक किया था। डेविड मॉरिसन ने देश की नागरिक सुरक्षा और राष्ट्रीय सुरक्षा कमेटी को बताया था कि भारत सरकार के एक वरिष्ठ मंत्री ने कनाडाई नागरिकों को धमकी देने या उनकी हत्या के अभियान को मंजूरी दी थी। हालांकि इन सभी रिपोर्टों के बीच क्या नई बात सामने आती है, हम यह बात आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन तब तक आप हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार, जय हिंद और देखते रहिए SARN india। सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और शेयर भी कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।